आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, welcome you all. आज एक क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जिसमें पूछा गया है the Tropic of Capricorn के बारे में। तो Tropic of Capricorn का लैटिट्यूड क्या होगा ये आप लोगों को बताना है। बट सबसे पहले ये समझना होगा कि लैटिट्यूड क्या होता है और Tropic of Capricorn क्या है। तो बेसिकली जब हम बात करते हैं अर्थ की, तो अर्थ जो है इसको बहुत सारी इमेजिनरी लाइंस जो है उसमें डिवाइड किया गया है। जो लाइन सेंटर से होकर गुजरती है इसको कहा जाता है इक्वेटर, ठीक है, इसको कहा जाता है इक्वेटर। और ये क्या है, ये है जीरो डिग्री पर, ठीक है। लेकिन इसके अलावा कुछ लाइंस और होती है, इन हॉरिजॉन्टल लाइंस को लैटिट्यूड्स कहा जाता है, ठीक है। ये जो लाइंस होती है ये है twenty three and half degree north और ये है twenty three and half degree south. तो जो नॉर्थ में लाइन होती है उसको कहा जाता है Tropic of Cancer and south में जो होती है उसको कहा जाता है Tropic of Capricorn. साथ ही इसके अलावा बहुत सारी लाइंस होती है जो वर्टिकल होती है, इन वर्टिकल लाइंस को कहा जाता है लॉन्गिट्यूड। लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं लैटिट्यूड्स की, तो Tropic of Capricorn जो है वो देखते हैं तो twenty three and half degree south होती है। तो ऑप्शंस अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको ऑप्शंस जो प्रोवाइड किए गए हैं twenty three and half degree which is a wrong answer again. और अगर आगे देखें हम लोग तो twenty three and half degree north, ये है Tropic of Cancer जो नॉर्थ में होती है Tropic of Cancer. इसके बाद अगर देखें तो twenty three and half degree south और 23 डिग्री साउथ। लेकिन हमने जैसा अभी देखा twenty three and half degree south जो है वो करेक्ट आंसर है and C is the right answer. यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।